Welcome to Indian Tadka. आज हम बनाएंगे karela bharwa karela की रेसिपी आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। और इस तरह से बनाए गए karela हंड्रेड परसेंट बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे और इतने ज़्यादा टेस्टी बनेंगे कि आपके फेवरेट हो जाएंगे karela. तो सबसे पहले आपको karela लेने हैं। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम karela लिए हैं और अब आपको इन्हें पील ऑफ कर लेना है। इस तरह से इन करेलों को आपको पील ऑफ करना है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, भरवा karela इतने ज़्यादा टेस्टी बनेंगे कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे और बार-बार मांग मांग करके खाएंगे। तो सभी karela मैंने इस तरह से पील ऑफ कर लिए हैं। और करेलों को पील ऑफ करने के बाद यहाँ मैंने एक बाउल में पानी लिया है और इस पानी में आपको ऐड करना है नमक। दो टेबलस्पून मैं नमक ऐड कर रही हूँ। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे जो हमने karela छील करके रखे हैं वो karela हम इस पानी में डिप कर देंगे। मैंने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लिया है। पानी हमें गर्म या ठंडा नहीं लेना है, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेना है। और अब आप इन सभी करेलों को साइड में रख दें कुछ देर के लिए। तब तक हम करेलों में भरने के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे one and half tablespoon red chilli powder, one and half tablespoon धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ ही हाफ टेबल स्पून हम यहाँ नमक ऐड कर लेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पर सात से आठ लहसुन की कलियों का पेस्ट बनाया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह एक चम्मच सरसों का तेल भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे one fourth teaspoon garam masala. Half tablespoon मैं यहाँ पर अमचूर पाउडर भी ऐड कर रही हूँ, जिससे आपके मसालों का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा और एकदम बढ़िया भरवा karela बनकर के तैयार होंगे। अब हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आपस में। और ये लीजिए फ्रेंड्स, karela में भरने के लिए झटपट मसाला बनकर के तैयार हो गया है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर जो karela पानी में डिप करके रखे थे उन्हें हम अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट हमने इसे डिप किया है, ज़्यादा देर डिप करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो तुरंत भी निकाल सकते हैं। बस आपको इस पानी में, नमक के पानी में अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेना है और इस तरह से धोने के बाद कट कर लेना है। बीच में से इस तरह से कट लगाना है और इसके अंदर जो बीज हैं वो ज़्यादा पके हुए हैं, वो बीज आपको निकाल लेने हैं। अगर नॉर्मल कच्चे बीज हैं तो आप इन्हें बिना निकाले भी ये भरवा karela बना सकते हैं। मुझे भरवा करेलों में बीज अच्छे लगते हैं, जब बीच बीच में ये बीज आते हैं तो अच्छा टेस्ट देते हैं, तो इसलिए मैं निकालना पसंद नहीं करती हूँ। ज़्यादातर बीज मैं बिना निकाले ही भरवा karela बनाती हूँ। तो इस तरह से थोड़े थोड़े बीज मैंने निकाल लिए हैं। जिन करेलों में एकदम ही पके हुए karela हैं, जैसे रेड रेड होता है कुछ अंदर से, तो वो हम निकाल देते हैं और जो कच्चे बीज हैं, वाइट बीज हैं, उन्हें हम रख लेंगे। तो कुछ करेलों में आप देखेंगे कच्चे बीज हैं और ये थोड़ा सा साइड से ख़राब हो रखा है, तो इसे हम कट कर लेंगे। तो सभी karela हम इस तरह से बीच में से कट कर लेंगे। दोनों साइड से कट नहीं लगाना है, बस एक साइड से बीच में से इस तरह से कट लगाना है, जिससे आप आसानी से इसमें मसाला भर सकें। करेलों में कट लगाने के बाद जो ये मसाला हमने रेडी किया था उसे हम एक बार और अच्छे से मसल लेते हैं और करेलों में भर लेते हैं। तो आपको करेलों को इस तरह से खोलना है दो उंगलियों की मदद से और इस तरह से मसाला भर लेना है, एकदम अच्छे से दबाते हुए भरना है ताकि निकले ना। तो इस तरह से आपको सभी करेलों में मसाला भर लेना है। आप चाहें तो मसाला भरने के बाद करेलों को धागों से बंद कर सकते हैं, धागा लपेट सकते हैं चारों तरफ करेले के, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ा बहुत मसाला बाहर निकलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट अच्छा ही आएगा। चारों तरफ करेले के बाहर से भी मसाला लगा होगा और अंदर भी मसाला होगा जो एकदम अच्छे से पका हुआ होगा, तो अच्छा ही टेस्ट देगा। अगर आप फिर भी चाहते हैं कि बिल्कुल भी मसाला बाहर ना निकले तो आप धागे से बंद कर सकते हैं इन करेलों को। सभी करेले हम इसी तरह से मसाला भर करके तैयार कर लेंगे। दूसरी तरफ तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें मैंने ऐड किया है जीरा, और जीरे जब अच्छे से चटक जाता है तब आपको इसमें ऐड कर लेने हैं भरवा करेले जो हमने मसाला भर करके तैयार किए हैं। और इन करेलों को इस तरह से उलट पुलट करते हुए और बीच बीच में चलाते हुए पका लेना है। ज़्यादा देर नहीं लगता है इन्हें पकाने में, चार से पाँच मिनट में ही ये अच्छे से पक करके तैयार हो जाएंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे हम ढक करके पका लेते हैं। लगभग चार से पाँच मिनट तक हमने इन करेलों को अच्छे से उलट पुलट करते हुए पका लिया है और ये जो करेले हैं वो भी एकदम अच्छे से पक चुके हैं। मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये आसानी से कट रहे हैं चाकू से, यानी कि एकदम अच्छे से अंदर तक पक चुके हैं। मसालों का कलर भी आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया तरीके से मसाला पक गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकती हूँ ये करेले जो हैं वो बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनते हैं। इस तरह से आप बनाएंगे तो। मैं तो हर बार इसी तरह से ये भरवा करेले बनाती हूँ और बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनते हैं। बड़े तो बड़े, बच्चे भी मांग मांग करके खाते हैं। तो एक बार आप भी ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये भरवा करेले की रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और कोई नई रेसिपी भी आप मुझसे जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं वो नई रेसिपी भी आप सभी के लिए ज़रूर लाऊंगी। Thanks for watching.